नमस्कार, आपका स्वागत है Desh-Pardesh संवाद चैनल में। आज हम बात करेंगे इजराइल में हमास के आतंकियों द्वारा हुए हालिया आतंकी हमले की पृष्ठभूमि में भारत अपनी सुरक्षा को चाक चौबंद करने के लिए क्या कुछ कर रहा है। क्या वाकई आतंकी हमलों की इस नई शैली के लिए भारत तैयार है? हमास के इस हमले ने भारतीय सुरक्षा एजेंसियों के कान जरूर खड़े कर दिए होंगे। आज हम अतीत में भारत में हुई एकाध आतंकी घटनाओं की भी चर्चा इजरायल हमास संघर्ष को देखते हुए करेंगे। आइए सबसे पहले जान लेते हैं नागरिक उड्डयन महानिदेशालय DGCA की ओर से जारी नए दिशा निर्देशों के बारे में, जो 7 अक्टूबर को इजरायल में हुए नृशंस नरसंहार के बाद आए हैं। हमास के आतंकियों ने जैसे हैंग ग्लाइडर्स में उड़ान भरते हुए और रडार को चकमा देते हुए इजरायल के भीतर घुसकर नरसंहार किया और लगभग 200 इजरायली और विदेशी नागरिकों को बंदी बना लिया। उसी दुखद अप्रत्याशित घटना से सबक लेते हुए DGCA ने नए दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। संशोधित नियमों में कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति किसी परीक्षक या प्रशिक्षक की अनुमति के बिना संचालित हैंग ग्लाइडर्स नहीं उड़ा सकता। साथ ही परीक्षक या प्रशिक्षक बनने के लिए आवश्यक योग्यता, हैंग ग्लाइडर्स को बेचने और निपटान आदि के बारे में विस्तृत दिशा निर्देश दिए गए हैं। मालूम हो कि हमास अब बंधकों को इजराइल के खिलाफ हाइब्रिड वॉरफेयर में इस्तेमाल कर रहा है। गौरतलब है कि हाइब्रिड वॉरफेयर पाकिस्तान भी भारत के खिलाफ कश्मीर में खेलता रहा है। जैसी होस्टेज सिचुएशन हमास के हाथों आज इजरायल झेल रहा है, बरसों पहले भारत भी झेल चुका है, पर दोनों देशों के पब्लिक रिस्पांस में बड़ा अंतर है। बंधकों के video clips social media platform पर वायरल हो रहे हैं, पर वहां प्रभावित परिवारों और आम जनता ने इजरायली सरकार पर दबाव बनाया हो, ऐसी खबरें तो नहीं आई हैं अभी तक। वहीं दूसरी ओर याद कीजिए कंधार कांड को, लगभग दो दशक पहले जब जनता के दबाव और आक्रोश के सामने झुकते हुए मसूद अजहर सहित तीन आतंकियों को भारत को छोड़ना पड़ा आईसी 814 के यात्रियों की रिहाई के लिए, और ये सब तब हुआ जब सोशल मीडिया का ज़माना नहीं था। इसी पृष्ठभूमि में यह भी जान लेते हैं कि सुरक्षा बलों की क्या तैयारियां हैं। इजरायल जैसे खतरे से निपटने हेतु इजरायल हमास के बीच जारी संघर्ष पर air officer commanding in chief एयर मार्शल एसपी धरकड़ ने पिछले दिनों गुवाहाटी में कहा कि हम इजरायल और हमास युद्ध से काफ़ी कुछ सीखने की कोशिश में लगे हैं। भारत की हवाई सुरक्षा पहले से ज़्यादा मजबूत और ताकतवर हो चुकी है। भारतीय वायुसेना की नज़र इसराइल हमास संघर्ष पर बनी हुई है और हम किसी भी खतरे से निपटने को लेकर हमेशा तैयार रहते हैं। एयर मार्शल एसपी धरकड़ ने कहा, हम सीमाओं पर अत्याधुनिक हथियारों का प्रयोग कर रहे हैं। ऐसे में घुसपैठ संभव नहीं है और हम जानते हैं कि इजरायल में किस तरह से हमले किए गए हैं। हालाँकि हमारे देश में हालात कुछ अलग हैं और साथ ही साथ कुछ समानताएँ भी हैं जहाँ तक भारत के पूर्वी वायु कमांड का सवाल है। ईस्टर्न एयर कमांड देश का इकलौता ऐसा कमांड है जिसकी सीमाएँ पाँच देशों से मिलती हैं, जिनमें नेपाल, चीन और बांग्लादेश, भूटान और म्यांमार आदि आते हैं। देश की सीमाएँ बहुत लंबी हैं और ये सीमाएँ बीस हज़ार फीट की ऊंचाई और घने जंगलों एवं रेगिस्तान से घिरी हुई हैं। इजरायल की तरह छोटी नहीं। गौर हो कि जहाँ तक अत्याधुनिक हथियारों और तकनीक का सवाल है तो वह भी गैर पारंपरिक हथकंडों के सामने इजराइल में बुरी तरह पिट गई। पाकिस्तान जैसा खुराफाती देश आतंकियों के इन नए हथकंडों को थोड़े बहुत फेरबदल के साथ भारत के खिलाफ आजमाना चाहेगा। अतीत में वह ऐसा कर भी चुका है। पहली घटना में जून 2021 में जम्मू एयरफोर्स स्टेशन पर पाँच मिनट के अंतराल पर पाकिस्तान प्रायोजित आतंकियों ने ड्रोन से दो बार विस्फोटक गिराए थे और दूसरी घटना में लश्कर तैयबा ने खेती के काम में आने वाले हैवी ड्यूटी ड्रोन, जिनसे 70 किलोग्राम तक का वजन उठाया जा सकता है, का इस्तेमाल भारत के पंजाब में एक आतंकी को उतारने में किया। ये खबर सितंबर 2023 में सामने आई। पकड़े गए आतंकी ने बताया कि लश्कर के हैंडलर से उसे पैसे मिले थे, उसे पंजाब में बस जाने और हथियार जमा करने के लिए कहा गया था। भारत के खिलाफ चलाए जा रहे पाकिस्तानी प्रॉक्सी वॉर में यह एक नया अध्याय मालूम पड़ता है। ड्रोन का जैसा सटीक इस्तेमाल मादक पदार्थों, हथियारों और नकली नोट की तस्करी में पाकिस्तान कर रहा है, वो एकदम अलग कहानी है। पाकिस्तानी आतंकी आज ड्रोन का इस्तेमाल कर रहे हैं, कल हैंग ग्लाइडर्स, रोबोटिक्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी इस्तेमाल करने लगें। इस संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। क्या इससे निपटने को भारत तैयार है? आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।